हाई फ्रेंट्स आज हम सेखेंगे थ्री भीयतिया फ्लाट में कैसे कॉंसिल पैप लगाना है और यदि आप इस वीडियो को कम्पीट वाज कर लिया तो आप अपने घर पे खुझ से कॉंसिल पैप लगा सकते हो पैसा बचा सकते हो और यदि आपको कोई भी समसिया होता है त आप मुझे कुमेट वाक्स में पूछना मैं आपको उसका जबाब जरूर दूँगा मैं आपको इस वीडियो में एक एक चीज इस्टिप बाइस्टिप बताऊंगा यहां पर आप देख सकतो आगे इतना बार बालकोनी है और यह जो है पहला रूम है और इसके जस्ट यहां पर आएगा यहां जाएगा फिर इस तरीका से यह होल है हमारा फिर इस सैट आप देख सकते हैं तो एक और रूम है यह टोटल तीन रूम कंप्रीट हो गया यह तिसरा रूम है हमारा और इसके जस्ट बगल में यहां पर कीचेन है यह इतना बरा जो है यह कीचेन है औ सिर्फ बॉक्सों लाने के लिए अब आप यहां पर देखो जहां पर एक पाइप निकला हुआ वाइट कलड़का यह दिछत पर हमें कोई सा भी लाइट लगाना हो या विर कुछ भी लगाना हो हम यहां से लगा सकते हैं और यहां जो पाइप जहां साया हो है वहीं पर इसका मसाला तो निकल जाएगा लेकिन यदि इसके अंदर पाइप में चला जाएगा तो पाइप जाम हो जाता है इसलिए आप इसे अच्छे से चिपका दो टिप से और यदि आप फॉंसिल बॉक्स ले रहे और फैन बॉक्स ले रहे हो तो आप अच्छे क्वालिटी कलो और यदि जब धी इस में ढलना होता है इस पर लेवर सब चड़ता है इससे ये टूटना नहीं चाहिए इसलिए आप विकन लेटी कलो अब हमें यह डिसाइड करना है कहां पर हमें लाइट लगाना है इस रूम के चारो कोंडा में मैं लाइट लगा है और सेंटर में फैन लगा दिया है हमें दिवाल से दोनों डिस्टेंस जो है वो सेम होना चाहिए यह डिस्टेंस भी यह डिस्टेंस और यह डिस्टेंस सेम होना चाहिए और लगवग यह 1.5 फिट होना चाहिए लगवग कॉंसियल बॉक्स का डिस्टेंज नर्मली दिवाल से 1,5 फीट या दूफिट रखते हैं जब मेरा रूमका साइज 1088 का या फिर 10212 का रहता है यादि आपका रूमका साइज ज्यादा है तक आप काणील बॉक्स का डिस्टेंज दिवाल से ज्यादा बढ़ कर सकते हो क्योंकि आपको नॉर्मल यह देखना है जब हमारा सेंटर में फैन रूटेट करेगा तो उसका जो परचाई है नीचे में रूटेट करता हुआ नहीं देखे इस तरीका से आपको लाइट को देखके लगाना है अब हम चलिए दिखाते हैं आपको हमें किस तरीका से पाइप यह जो पाइप है हर एक कोंसिल बॉक्स और फैन बॉक्स के अंदर लगवागा आधा इंच जाना चाहिए इसमें हम कूट भर दी हैं तो इसे इसके अंदर दालने में थ्वासा दिकत होगा लेकिन तो ज्यादा दिकत नहीं हुगा क्योंकि हम उतना ज्यादा टाइट से नह देंगे चलिए मैं आपको दिखाता हूं यहाँ आप देख सकते हो आधा इंच हम इस तरगा से मेजर कर लिए हैं अब हम यहाँ पर इसे इसे काट लेंगे और इसी पाइप को थ्वासा टेड़ा करके क्योंकि यह सीधे नहीं खुशेकत पाइप को थ्वासा बेंड करना हो और वेंड करने के बाद हम इस लाइट बोक्स में लगा देंगे एब देख सकते हों क्हुंत भासा क्रेंगे पाइप को और इसमें लगा देंगे और आप इंट होल वाल नरिकलें यहीं और यह उफीन बोक्स लेता होगे में कोंदिकत नहीं होगा चलिए Entwick post ॉबसुनमें स से काट लेंगे फिर हम इसको बेंड करके लगा देंगे आप देखते हैं यहां पर लगा दी हैं पाइप लेकिन यहां पर आप देख सकते हो यह जो है पाइप मेरा यह उपर उपर है यहां पर लोहा बिछा हुआ रहता है सर्या जो बिछा हुआ रहता है वो दो लेयर मेरा आ यहां पर दो लेयर का लोहा रहता है तो दोन लेयर के बीच में पाइप को लगाना है जहां जहां पर दिक्कत होगा वहां वहां पर आपको टिढ़ा कर देना है पाइप को यह लोहा को और पाइप को अंदर से भी गुसाना है आप देख सकते हो यह भी सेंटर में सेंटर में जो लोहा रहाता है वो है सिंगल लेयर का रहाता है इसलिए यहां पर आप आपको ऊपर उपर लोहा दिख राहे गया यहां भी आप देख सकते हो भाल जो रूम तरह से अंग यहां यहां पर fan box से आया है यह a-hole से यहां का मिन पैप आया है और घर में जो हूं पाइप लगाते बोड के लिए नौर्मली तीन जगह आपको फाइप को गिराना है बोड के लिए यहां पर आपको काम करते करते हैं कि लगव कि का है लाट बज चुका है अभी आपको दिखाना यह दूसरे रूम का है चारो साइड में लाइट बॉक्स लगा है तीन साइड में पाइप लगा हुआ है बोड के लिए और में पाइप जो है सेंटर से आया हुए हो यह से ूट यह दित्ग का आपो यहाँ पर यहां पर रहा है यहान पर अब diffé Kings और यह करना पर यह है नियुक्त च्राइब लग चुका है कॉंसिल बॉक्स आप मैं आपको सारा चीस से हुआ हमें समझार दे रहा हूं यहां से आप देख सकते हो में पाइब मेरा में वायर आएगा यहां से ऊपर ऊपर की ओर चला जाएगा और यहीं से डिस्टूबीट भी हो रहा है यहां से यहां पर आया सबसे पहल बाइब में दुस्टा रोम में डिस्टूबीट होए और इस हॉल में जो बूर लगेगा उसका भी प्याप यहां पर नीचे गिराया हुआ है आप सारा चीज यहां से देख सकते हो पाइप आ रहा है है यहाँ से अब देख summer return जा राही हो वैला दुषा रूम का था यह में पैप जाएगा ओर आगे में आप देख सकते हो बाल में लगाया हुआ है बालकॉन में डोटल चार लेट लगाया हुआ है है इस यह इसी तरेका से पीश फिगर को देख के आप असानी से आप अपने घर में यह लगा सकते हो वाइरिंग के लिए आपको simply यह चेक करना है कि कहां कहां पर आपको lightbox लगाना है कहां कहां पर fan box लगाना है और वह लगा के आपको नॉर्मली सब पाफ को आपको जोर देना है यहां पर तेक्षो तो बालकोनी में भी लगाया वाय लाइट बालकोनी का जो सूच होगा उसके लिए बूर्ड गिराया हुआ है बालकोनी में यहां पर देख सकते हो यहां पर छोटा सा बूर्ड गिराया हो बूर्ड के लिए पाइप गिराया हुआ है तो आपको इस तरह का से वारिंग करना है कि आपका जो लाइट रहे और लाइट से आपका स्थ डिस्टंस रहे वह मीनिममी रहे वहां पर आपको बुट लगाना है ताकि आप उसके नजदी जाकि आपका असानी से लाइट को जला सको सब्सक्राइब एक द् Bear और रूम में जो है मिनिमों तीन साइड? आपको नया चीछ हो फिरिजालाती हो या फिर कुछ और गीजात लाते हो आप उस साइड में रख सकते हो इस सब्सक्राइब पर पिए Shirean गया हुए ह॑ए हुल में दो लाइट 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 लाइस साबब है इस यहाँ आपदेखो यह है बातरूम को ऊपर यह भॉक्स है बॉक्स में एक लाइट यह ए बाथ रूम और के उपर हॉल्ट बनाया हुआ हुए सिर्फ उसकी लाइट के लिए यहां उसमें लाइट होने के लिए लगाया हुए बार्पा सब्सक्राइब रही हाँए Вारेंग के लिए अजुट लगा सकते हो और यदि आपको कोई प्रॉब्लम होता है कौन सिल्पाइप लगाने में या फिर वाइरिंग करने में तो आप हमें कुमेंट बॉक्स में कुमेंट कर सकते हो मैं आपको उसका जवाब जरूर दूगा और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना धन्यवाद तो तली आप मैं आपको सारा चीज एक बार में दिखाने के कोशिच करता हूं यहां पर दूरूम है आगे में बालकोनी है यहां पर यह तिसरा रूम है यह हौल है हम यहां पर दूसरा छत पर चट की वीडियो बना रहे हैं ता ताकि एक बार में ही सारा वीडियो आ जाए यहां पर आप देख सकते हो यह बहुत ही अच्छा सा वाइडिंग किया है